दोस्तों, आप सभी का स्वागत आपकी अपनी YouTube channel RNS education. इस वीडियो में बड़ा अपडेट है, बड़ी खुशखबरी, बड़ी अपडेट दोस्तों चिकित्सा विभाग के लाखों अभ्यर्थियों के लिए सबसे पहले बहुत बड़े गुड न्यूज़ लेकर के आया हूं। तो दोस्तों, इस वीडियो में बताने वाले हैं कि राजस्थान चिकित्सा विभाग संविदा पर एक बड़ी भर्ती आप लोग का इंतजार कर रही है। 20 से ज़्यादा तरीके के पद हैं और पदों की कुल जो संख्या है वो लगभग आठ हज़ार दो सौ बावन, बयासी सौ बावन पदों पर नई भर्ती, जिसमें ए एन एम्स के पद रहने वाले हैं, जी एन एम्स के पद रहने वाले, स्टाफ नर्स के और CHO यानी कि कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर्स के पद रहने वाले। जी हाँ दोस्तों, फार्मासिस्ट के भी पद रहने वाले हैं, आयुर्वेद नर्स के भी हैं और भी आपको बताते हैं क्या कुछ कहानी है। और ये जो नई भर्ती है दोस्तों, इसमें आरएनएस एजुकेशन न्यूज़ ने कुछ दिन पहले दावा किया था और कुछ दिन पहले आप लोगों को बताया था कि भाई साहब ये ये पदों पर भर्तियां आ सकती हैं और हमारे दावे पर फिर से लग गई है मुहर। ठीक है, आपसे कुछ दिन पहले का वीडियो है और वो बात याद हो तो आप लोग कमेंट में लिखिएगा साथियों। ठीक है, हम जो बताते हैं वो निकलती है सच। ए एन एम्स की बताई थी मैंने, जी एन एम्स का बताया था, CHO का बताया था और वो आप लोगों के सामने है। बिल्कुल बड़ी गुड न्यूज़ है आप लोगों के लिए। सबसे पहले देखिए दोस्तों, मेजर जनरल आलोक राज बोर्ड के सचिव हैं, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड। एनएचएम के कुछ पोस्ट का हमने शेड्यूल बनाया है, कल सुबह तक आप लोग कमेंट्स करिए। और मैं एक और चीज़ कहूँगा, आलोक राज जी की जो ट्विटर आईडी है, है ना, एक्स आईडी जिसको बोलते हैं, उस पर जाओ, सारे लोग कमेंट करो कि ये कैलेंडर हमें मंजूर है, आप लोग वैकेंसी निकालिए, सब लोग कमेंट करिए। तो इन्होंने एक ट्वीट किया है, यह सब संभावित फोर्स वैकेंसीज हैं, अभी इनमें से कुछ भी कंफर्म नहीं है। हमने यह प्रपोजल बना करके एनएचएम को भिजवाया है कमेंट्स के लिए। यदि आपको ऑब्जर्वेशन नहीं है, ऑब्जेक्शन नहीं होंगे तो ये हमारे कैलेंडर में शामिल होगा। दोस्तों, जो एनएचएम के द्वारा 22 तरीके के पोस्ट निकाले जा रहे हैं और राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ये भर्ती कराएगा। तो राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के जो अध्यक्ष साहब हैं मेजर जनरल आलोक राज जी, वो ये कह रहे हैं कि भाई हमने जो एनएचएम की भर्तियां हैं, कुछ तरीके के पोस्ट हैं, उनका एक शेड्यूल तैयार किया है। किसका? परीक्षा का। एग्जाम डेट भी पता है, बहुत बड़ा चांसेज है दोस्तों, एग्जाम की डेट भी पता है आप लोगों को, कितने फॉर्म आ सकते हैं वो भी पता है। तो फिर देरी किस बात की, लग जाना दो चार दिन के अंदर या कल से तैयारी के। मैं बताता हूं आप लोगों को पूरी खबर क्या है। सबसे पहले तो आप लोग इनकी एक्स आईडी पर जाएं और कमेंट करिए। दूसरी बात ये देखिए पद कौन कौन से हैं। ब्लॉक प्रोग्राम ऑफिसर दोस्तों देखिए, इसमें टीएसपी के 11 पद हैं, नॉन टीएसपी के 42 हैं, टोटल तिरपन पोस्ट हैं, सोलह हज़ार नौ सौ रुपया मिलेगा। अब इन्होंने इनमें माना है कि लगभग इसमें फोरमों की जो संख्या पचास हज़ार होगी। इसकी एग्जाम दो छः दो हज़ार पच्चीस अगले साल जून के महीने में। आगे देखिए सोशल वर्कर, इसके पद इन्होंने बताए बहत्तर, तीन तो टीएसपी के, उनहत्तर नॉन टीएसपी के, इसमें सोलह हज़ार नौ सौ, इनमें भी इन्होंने माना कि लगभग इतने पोस्ट जो है पद हैं जो आ जाएंगे। इसकी भी एग्जाम दो छः दो हज़ार पच्चीस को। हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेटर, इसके चौवालीस पद हैं, पाँच टीएसपी के, उनतालीस नॉन टीएसपी के, सोलह हज़ार नौ सौ, इसमें भी इन्होंने माने हैं पचास हज़ार पद, सॉरी पचास हज़ार फॉर्म एक्सपेक्टेड ऑफ कैंडिडेट, ठीक है।
कैंडिडेटों की संख्या कितनी हो सकती है, ठीक है। सीनियर काउंसलर, अब इन्होंने भी इसमें मान के चले हैं दोस्तों, ये भी मान के चले, देखिए छत्तीस चालीस पोस्ट है, चार टी एस पी, छत्तीस नॉन टी एस पी, सोलह हज़ार नौ सौ पैसा। और ये इसकी एग्जाम डेट इन्होंने बताई है तीन छः दो हज़ार पच्चीस, ये दो छः दो हज़ार पच्चीस को हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेटर और सीनियर काउंसलर की जो है तीन छः दो हज़ार पच्चीस। डाटा एंट्री ऑपरेटर एक सौ सतहत्तर पोस्ट, जिसमें उनतीस टी एस पी, एक सौ अड़तालीस नॉन टी एस पी, तेरह हज़ार एक सौ पचास पैसा मिलेगा। इन्होंने बताया कि लगभग एक लाख फॉर्म आ सकते हैं और चार छः दो हज़ार पच्चीस को इसकी एग्जाम होगी। इसके अलावा दोस्तों नंबर ऑफ पोस्ट छः नंबर पर बात करें तो programme assistant, junior programme assistant, इसके एक सौ छियालीस पद हैं। इनको भी ये लोग मान रहे कि इतने फॉर्म आ सकते हैं इसमें, एक सौ छियालीस, चार छः दो हज़ार पच्चीस। फार्मा असिस्टेंट चार सौ निन्यानवे पद, मैंने बताया था कुछ महीने पहले ही कि फार्मा के लग तकरीबन पाँच सौ पदों पर भर्ती आएगी। तो देखिए तीस हज़ार पद आएंगे, सॉरी तीस हज़ार फॉर्म भरे जा सकते हैं इन चार सौ निन्यानवे पदों के लिए फार्मा असिस्टेंट की, यानी कैडर स्ट्रेंथ इन्होंने पता कर ली। चार सौ निन्यानवे में चार सौ सत्तावन जो पद हैं नॉन टी एस पी के हैं और बयालीस पद हैं जो हैं टी एस पी के हैं। फीमेल हेल्थ वर्कर ANMs, मैंने पिछले वीडियो में बताया था एक सौ पचहत्तर या दो सौ के आसपास पद बताए थे, याद हो तो आप लोगों को। यहाँ पर वन फिफ्टी नाइन, एक सौ उनसठ पद, ठीक है, तेरह हज़ार एक सौ पचास रुपया मिलेगा। फार्मा असिस्टेंट को सोलह हज़ार नौ सौ रुपया मिलेंगे और ANM के पच्चीस हज़ार फॉर्म भरे जा सकते हैं। तो ये पाँच जून को फार्मा असिस्टेंट की और पाँच ही जून को यहाँ पर जो है आपकी परीक्षा हो जाएगी फीमेल हेल्थ वर्कर की दो हज़ार पच्चीस में। CHO शानदार पद पच्चीस सौ तिरसठ पद, ये पद बढ़ जाएंगे, ANMs के भी पद बढ़ जाएंगे, चिंता नहीं करने का जब तक RNS education news है। कैसे बढ़ेंगे बता देता हूँ। ANMs की परमानेंट की पोस्टिंग होने वाली है, तीन हज़ार अट्ठावन ये है, पद खाली रहेंगे, बढ़वा देंगे आप लोगों के लिए, कोशिश करेंगे कि इसमें पद बढ़ें। CHO के लिए भी यही चीज़ें करने वाले हैं। छब्बीस सौ चौंतीस पद, ठीक है, पच्चीस सौ तिरसठ नॉन टी एस पी के लिए और इकहत्तर पद टी एस पी के लिए अट्ठारह हज़ार नौ सौ, यानी कि इसमें पच्चीस हज़ार रुपये मिलते हैं। इसमें ये क्यों लिखे अठारह हज़ार नौ सौ, कॉन्ट्रैक्चुअल रूल्स में दोस्तों, ठीक है, कॉन्ट्रैक्चुअल रूल्स में, लेकिन आपका पच्चीस हज़ार पेमेंट है, इसको डरने की आवश्यकता नहीं कि यार अठारह हज़ार नौ सौ कैसे। इसमें लगभग एक लाख बीस हज़ार ये मान रहे कि भाई इतने फॉर्म जो आ सकते हैं। इसकी जो एग्जाम है छः छः दो हज़ार पच्चीस को अगले साल। नर्स के पद GNM के मैंने दो हज़ार के आसपास पद बताए थे पिछले वीडियो में, कुछ महीने पहले डाला था। उन्नीस सौ इकतालीस पद आने वाले हैं, जिसमें अट्ठारह सौ अड़तालीस जो पद हैं दोस्तों वो नॉन टी एस पी के, तिरानवे पद टी एस पी के, और ये मान रहे कि लगभग नब्बे बानवे हज़ार फॉर्म आ जाएंगे। इसकी एग्जाम भी छः छः दो हज़ार पच्चीस को। Public health nurse P sorry public health care nurse, इसके एक सौ दो पद आएंगे, अट्ठारह हज़ार नौ सौ, ये मान रहे भाई इसमें पचास हज़ार फॉर्म आ जाएंगे। इसकी सात छः दो हज़ार पच्चीस को। नर्सिंग ट्रेनर की बात करें तो दोस्तों नर्सिंग ट्रेनर के जो पदों की संख्या छप्पन है, छप्पन है, बाईस हज़ार एक सौ पचास जो आप लोगों को रुपया मिलेगा पेमेंट। इसकी भी ये मांग कर रहे हैं सात छः दो हज़ार पच्चीस को, ये मान के इसमें इतने फॉर्म आएंगे। अकाउंट असिस्टेंट।
तो ये भी आप लोग देखें, इसमें भी एक लाख का प्रेडिक्शन इन्होंने किया है। दो सौ बहत्तर पद हैं, क्योंकि इनमें आ सकते हैं दोस्तों अकाउंट असिस्टेंट, कितने तो नहीं आएंगे लेकिन काफ़ी हज़ारों की संख्या में पद रहने वाले हैं। सोलह हज़ार नौ सौ पेमेंट मिलेगा। नौ छः दो हज़ार पच्चीस को इसकी एग्जाम होगी। साइकेट्रिक नर्स, केयर नर्स, तो इसमें देखिए उनचास पद हैं, अठारह हज़ार नौ सौ ये भी इसमें मांग रहे हैं। रिहेबिलिटेशन वर्कर छः सौ तैंतीस पद, चालीस हज़ार फॉर्म मान के चल रहे हैं लोग। दस छः दो हज़ार पच्चीस को इसकी एग्जाम संभावित बता रहे हैं। देखिए दोस्तों फिजियोथेरेपिस्ट असिस्टेंट फिफ्टी एट, अट्ठावन पद, अट्ठारह हज़ार नौ सौ, दस छः दो हज़ार पच्चीस को एग्जाम। मेडिकल लैब टेक्नीशियन जो D M L T pass out है, लैब टेक्नीशियन की बात करें चार सौ चौदह अच्छे पद हैं, मैंने पिछले वीडियो में बताया था, याद होगा तो। तेरह हज़ार एक सौ पचास मिलेंगे, इसमें मान रहे हैं लोग दस हज़ार के आसपास पद, सॉरी फॉर्मों की संख्या। ग्यारह छः दो हज़ार पच्चीस को एग्जाम। आयुर्वेद के जो अभ्यर्थी हैं उनके लिए भी गुड न्यूज़ है, कंपाउंडर आयुर्वेद दो सौ इकसठ पद, ठीक है, कंपाउंडर आयुर्वेद नर्सिंग वाले जो अभ्यर्थी हैं दो सौ इकसठ पद, सोलह हज़ार नौ सौ, तीस हज़ार के आसपास फॉर्म आ सकते हैं। ग्यारह छः दो हज़ार पच्चीस को एग्जाम होगी। ऑडियोलॉजिस्ट के बयालीस पद हैं, अट्ठारह हज़ार नौ सौ, पाँच हज़ार इसमें फॉर्म आ सकते हैं। बारह छः दो हज़ार पच्चीस को एग्जाम होगी। बायोमेडिकल इंजीनियर दोस्तों इसमें पैंतीस पोस्ट है, तीन इसमें जो है पदों की संख्या है टीएसपी की, बत्तीस नॉन टीएसपी की, सोलह हज़ार नौ सौ, सात हज़ार फॉर्म आ सकते हैं। बारह छः दो हज़ार पच्चीस को इसकी एग्जाम होगी। और सेक्टर हेल्थ सुपरवाइज़र फोर्टी सिक्स, और ये तो टीएसपी के, पाँच सौ उन्नीस नॉन टीएसपी के, टोटल पाँच सौ पैंसठ पद, ग्यारह हज़ार दो सौ पैसे मिलेंगे। और इसमें देख सकते हैं कितने फॉर्मों की संख्या इन्होंने मा-, मान्य की है, यानी कि नंबर ऑफ कैंडिडेट्स में कितने अभ्यर्थी हो सकते हैं। तो हमारे लिए काम की चीज़ें तो सारी हैं, लेकिन बेसिकली बिग अपडेट की बात करूं तो फार्मासिस्ट के पाँच सौ पद हैं लगभग, चार सौ निन्यानवे, सोलह हज़ार नौ सौ दोस्तों, चार सौ सत्तावन नॉन टीएसपी के, बयालीस टीएसपी के, एएनएम्स के वन फिफ्टी नाइन पद हैं, बढ़वा देंगे, चिंता मत करो, आप तैयारी पर जुट जाओ। और CHO का भी पद बढ़वाने की कोशिश करेंगे अगले साल तक, तो काफ़ी और पदों की डिमांड करेंगे तो बढ़ जाएंगे, चिंता नहीं करने की, आप तो दुगने हो सकते हैं, छब्बीस सौ के बावन सौ हो सकते हैं या उन्नीस सौ के अड़तालीस हो सकती है, ये भी बढ़वा देंगे। क्यों बढ़वा देंगे GNM के और ANM के? क्योंकि जैसे GNM और ANM के जो परमानेंट भर्तियां हैं वो पूरी होंगी तो पद खाली होंगे, क्या होंगे, रिक्त हो जाएंगे। जब रिक्त हो जाएंगे तो आप लोगों को उन पद दिलवाने की कोशिश करेंगे, हमसे जो बन पाएगा ना वो करेंगे। तो आप लोग बस मेहनत करो। फार्मासिस्टेंट के भी जो पद है उनमें भी बढ़ सकते हैं। जिन पदों की नियुक्तियां होनी है सरकारी परमानेंट भर्तियों की, उनमें पद बढ़ने के लिए कोशिश करेंगे हर संभव। कुछ आपका सही होगा, कुछ हमारा होगा, कुछ किसी और का लेंगे, कोशिश करेंगे तो बढ़ जाएंगे। आप लोग देखिए, ठीक है, एएनएम्स के भी बढ़वा देंगे, ठीक है, चिंता मत करो कि भाई न्यू नहीं बढ़ेंगे। और ये अभी दोस्तों क्या है ना, सिर्फ और सिर्फ एनएचएम के द्वारा ये एक संभावित जो संख्या बताई गई है। अभी देखिए बोर्ड के अकॉर्डिंग ये वैकेंसी आने वाली है, ये कह रहे हैं कि अभी संभावित पोस्ट है, ठीक है, लेकिन ये वैकेंसी आ जाएगी। अगले साल एग्जाम है तो देखिए इतनी जल्दी तो आने की रही कि 10-20 दिन में वैकेंसी आ जाएगी, बिल्कुल भी नहीं आएगी, 2-3 महीने लगा देंगे आराम से, ठीक है। जब कैलेंडर आपको पता है तो वैकेंसी फिर कब भी आए। जब आपको पता है भाई CHO की 2634 पोस्ट हैं और अगले साल 6 जून को एग्जाम है, ठीक है, तो फिर आप लोगों को कभी भी चाहिए आए फरवरी दो हज़ार पच्चीस पच्चीस में फोरम, आपको क्या चिंता है जब पता है यार अगले साल जून में एग्जाम, बस आपको तैयारी करनी है। मैं यही कहना चाहता हूँ। फार्मा असिस्टेंट के अभ्यर्थी भी ध्यान दें, सारे ध्यान दें आप लोग, ये तरीके के पद हैं। अब सवाल होगा और बच्चों का, आयुर्वेद मेडिकल ऑफिसर का, मेडिकल ऑफिसर का, वो कहाँ गए? देखो भाई बयासी सौ बासठ पदों के, बावन पदों के लिए ये प्रपोजल एनएचएम ने भेजा है कर्मचारी बोर्ड को, और कर्मचारी बोर्ड ने एनएचएम को डेट्स भेजी हैं कि भाई हम इस डेट्स को एग्जाम करा रहे हैं। आप लोग इनके ट्विटर पे जाके कमेंट करिएगा। और ये नई भर्ती आप लोगों के लिए आठ हज़ार दो सौ बावन पदों पर, ठीक है, RNS education news सबसे पहले बता रहा है। इससे पहले हमने कंफर्म कर दी थे ये सारे के सारे पद, आप लोगों को याद होगा दोस्तों, कुछ दिन पहले चिकित्सा मंत्री ने भी कहा था, तो भी मैंने वीडियो ला करके जानकारी दे दी थी कितने कितने पद कहाँ कहाँ कैसे कैसे मिलने वाले हैं, ठीक है। तो RNS education news को सब्सक्राइब कर लो, टेलीग्राम ज्वाइन कर लो, सबसे बड़ी बात तो वहाँ पर ही अपडेट करते रहता है। फिलहाल इस वीडियो में दोस्तों इतना ही, जानकारी शेयर कीजिए, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए, इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिए, कोई भी आपका सवाल हो इंस्टाग्राम पर आप लोग हमें मैसेज कर सकते हैं, बशर्ते पहले फॉलो करना इंस्टा को फिर मैसेज करना। फॉलो नहीं करेंगे मैसेज करेंगे तो कोई जवाब नहीं मिलेगा, सबसे पहली शर्त ये है। टेलीग्राम को ज्वाइन कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। धन्यवाद। और ये खबर भी आप लोग को, ये जो देख रहे हो आप लोग, ये भी मिल जाएगी। अब आप लोगों का सवाल होगा कि साहब इसमें योग्यता क्या होगी। देखिए दोस्तों, फार्मा असिस्टेंट इन सब का तो पता ही है, और बाकी की हम बता देंगे जैसे आएगी, ठीक है ना, क्योंकि काफ़ी वाइड चीज़ें हैं, है ना। तो बाकी आप लोगों को एक दिन बताया भी था मैंने कुछ योग्यताएँ, तो वो बता देंगे आप लोगों को, बहुत जल्द बता दूंगा मैं, एक से दो दिन के अंदर बता दूंगा कौन कौन सी योग्यताएं आपको चाहिए होंगी, ठीक है ना। ये एग्जाम डेट्स आप लोगों के सामने, सब कुछ आपके सामने। इस वीडियो को शेयर कर दो, सब तक जानकारी पहुंचा दो। जय हिंद, जय भारत।